नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी Gajendra Rohit और आज के इस खास वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि वर्तमान में जो अधिकांश देशों में समस्या चल रही है वो कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन हमारे देश में और कई दूसरे देशों में भी चल रहा है। तो दोस्तों, कोरोना वायरस एक कम्युनिकेबल डिसीज़ है, यानी कि छूत की बीमारी है, छूने से फैलती है, जिसके बचाव के लिए और इसे फैलने से रोकने के लिए अलग अलग सरकारों ने लॉकडाउन किया है और इससे संबंधित अलग अलग प्रकार के निर्देश अलग अलग न्यूज़ चैनल पर दिखाए जा रहे हैं। उस संबंध में हम बातचीत नहीं करेंगे। आज का हमारा मुख्य मुद्दा ये है कि लॉकडाउन से जो गवर्नमेंट के सामने और प्रशासन के सामने जो समस्या आई है, जो टास्क आया है, उसको बेहतर तरीके से कैसे मैनेजमेंट किया जा सकता है। उस मैनेजमेंट को आसान बनाने के लिए मैंने एक मोबाइल ऐप बनाया है। इस मोबाइल ऐप को मैं आप इसके बारे में आपको बताऊंगा और ये मोबाइल ऐप के आइडिया को यूज़ करके गवर्नमेंट लॉकडाउन में कैसे पब्लिक फैसिलिटी को ईज़िली प्रोवाइड कर सकती है, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कोविड सी एम एस मैंने इसका नाम दिया है, कोविड CONTROL MANAGEMENT SYSTEM. इसको ओपन करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं अलग-अलग मेन्यू व्यू दिए हुए हैं और ये डैशबोर्ड व्यू इसमें दिया हुआ है। चार ऑप्शन नीचे आ रहा है, नागरिक सेवा, डैशबोर्ड, सेवा प्रदायकर्ता और हेल्पलाइन नंबर। हेल्पलाइन नंबर पे आप क्लिक करेंगे तो अलग-अलग हेल्पलाइन जो मध्य प्रदेश सरकार ने जारी की की है उनके नंबर यहाँ पर फीड किए गए हैं और इनको टच करके आप डायरेक्टली इनको कॉल कर सकते हैं। यहाँ से इस तरीके से आप इसको कॉल कर सकते हैं। तो ये जो भी हेल्पलाइन नंबर गवर्नमेंट द्वारा इशू किए गए हैं, सीएम हेल्पलाइन, स्वास्थ्य हेल्पलाइन और मध्य प्रदेश के निवासी जो बाहर फंसे हुए हैं, निःशुल्क भोजन की सुविधा किसी को चाहिए है या राज्य स्तरीय स्वास्थ्य विभाग कंट्रोल रूम भोपाल के लिए आप कॉल करना चाहते हैं, जिला में दवा की उपलब्धता के लिए आप कॉल करना चाहते हैं या कोई व्यक्ति अधिक दाम में सामग्री का विक्रय कर रहा है और उसकी आप शिकायत करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको कॉल कर सकते हैं। इन नंबरों पर आप कॉल कर सकते हैं। इसमें दोस्तों जो मैनेजमेंट का सबसे प्राइमरी पॉइंट है वो ये है कि जो मैनेजमेंट करना है इसका वो थ्री कैटेगरी में मैंने डिवाइड किया हुआ है। तीन प्रकार के लोग हैं जिसमें प्राइमरी जो टास्क आता है वो आता है आम नागरिक का। मतलब आम नागरिकों की कुछ आवश्यकताएं हैं लॉकडाउन के चलते, उनको कहीं से कहीं पर जाना है, उनको भोजन पानी की व्यवस्था करनी है, इलाज करवाना है या कुछ सामग्री उनको चाहिए है। जो लोग अपने घर पर भी हैं लेकिन वो दवाएं चाहते हैं, मतलब हम होम डिलीवरी सिस्टम अगर कोई जनरेट करना चाहते हैं तो ये प्राइमरी की पॉइंट हो जाएगा हमारा आम नागरिक। सेकेंडरी की पॉइंट में वो लोग आएंगे जो ये सप्लाई करते हैं, जैसे कि डॉक्टर्स, हेल्थ टीम, किराना स्टोर, फल फ्रूट सब्जी की दुकान जो दुकानें हैं, ये जो सप्लायर्स जो होते हैं वो सेकेंडरी की पॉइंट्स में आ जाएँगे और टर्सरी की पॉइंट जो प्रशासन है, जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, जो इसका सुपरविज़न करते हैं कि नागरिकों को उनको सुविधाएँ दी गई कि नहीं दी गई, सप्लायर्स को कोई सप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। ये जो सिस्टम है ये तीन लोगों के बीच में मैनेज किया जाएगा कि तीनों लोगों के बीच आपस में कोऑर्डिनेशन कैसे बना रहे। किसी नागरिक को अगर किसी चीज़ की आवश्यकता है तो वो जल्द जल्द से जल्द उसको वो आवश्यकता कैसे पूरी की, की जा सकती है, इसके लिए मैनेजमेंट सिस्टम बनाया गया है। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे, ये एक ऑप्शन आ रहा है शासकीय अधिकारी व कर्मचारी पंजीयन। इस ऑप्शन से जो भी शासकीय अधिकारी और कर्मचारी हैं वो यहाँ पर अपनी जानकारी फीड कर सकते हैं। शासकीय अधिकारी के नाम, विभाग, जैसे यहाँ पर लिख देते हैं कुछ भी, आ, ये अलग अलग विभाग हैं, जैसे इसमें मैं राजस्व विभाग फीड कर देता हूँ, पद का नाम यहाँ लिख देते हैं। यहाँ आधार कार्ड भी मैं अपना स्कैन कर सकता हूँ, इसको भी देख करके देख लेते हैं। और ईमेल आईडी भी यहाँ पे फीड की जा सकती है। ये मेरा आधार कार्ड यहाँ पे स्कैन हो गया है और ये लोकेशन इसमें दी है, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये लोकेशन जो है ऑटोमेटिकली मैं जहाँ पर भी हूँ वहाँ की लोकेशन ये ले लेगा। इसको सेव कर देते हैं। ये दोस्तों, ये प्राइमरी जो हमने बात की थी, तीन प्रकार के डेटा इसमें रहेंगे। ये प्रशासनिक अधिकारी और कर्मचारी का विंडो था जिस पे हमने एक डेटा फीड कर दिया है और इसकी एक जितने भी लोग इस पे फीडिंग करेंगे उनकी पूरी एक सूची तैयार होती जाएगी। जैसे अभी तक इसमें तीन फीडिंग मैंने की है तो तीनों फीडिंग की सूची यहाँ पर ये दिख रही है। इनको चाहे तो सीधे कॉल भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं। सेकेंडरी जो मैंने बात की थी सप्लायर्स की, तो ये जो सेवा प्रदायकर्ता का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, ये सेवा प्रदायकर्ता के ऑप्शन से क्लिक करके सेवा प्रदायकर्ता जो भी हैं, सप्लायर्स जो भी हैं, वो अपनी फीडिंग यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कोई किराना स्टोर वाला है, वो अपनी यहाँ पे फीडिंग कर दे, जैसे यहाँ लिख देते हैं।
अब ये किस टाइप का सेवा प्रदाय करता है ये देख लेते हैं। जैसे मेडिकल चेकअप चेकअप टीम का हेड है क्या, वाहन सेवा दल है, या खाना पार्सल सेंटर वाले हैं, या कोई एनजीओ वाले हैं, किराना दुकान, फल विक्रेता, सब्जी विक्रेता, मेडिकल स्टोर देख लेते हैं। जैसे ये मान लेते हैं मेडिकल स्टोर वाले हैं, उनका मोबाइल नंबर अभी मैं अपना ही डाल देता हूँ यहाँ पे, और फ़ोटो भी वो अपनी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। वो अपनी लोकेशन को यहाँ पे सिलेक्ट करके लोकेशन ऑटोमेटिक यहाँ पे जनरेट हो जाएगी। और कौन सा उनके आसपास का कौन सा कर्मचारी है जो उनको सुपरवाइज़ कर रहा है, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे गजेंद्र ही इनको सुपरवाइज़ कर रहे हैं और इसको सेव कर देते हैं। यहाँ पे उनकी फ़ोटो भी उनको अपलोड करना कंपलसरी होगी ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि ये किराना स्टोर वाले कौन है, पब्लिक को ये देखने में आसानी हो। इसको सेव कर देते हैं। तो सप्लायर्स का डेटा यहाँ पे फीड हो गया है। ऐसे कई प्रकार के सप्लायर्स जो भारत के अंदर हैं वो अपनी यहाँ पे फीडिंग कर सकते हैं, और जो शासकीय अधिकारी कर्मचारी क्षेत्र पर काम कर रहे हैं वो अपनी फीडिंग कर सकते हैं। अब टर्सरी जो पॉइंट आता है ये है नागरिक सेवा का। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो दिया हुआ है नागरिक सेवा का, कोई भी नागरिक है और वो किसी समस्या में है और वो अपनी समस्या का समाधान चाहता है तो वो आसानी से, अगर वो एंड्रॉयड फ़ोन चलाता है या उसके आसपास कोई व्यक्ति है जो एंड्रॉयड फ़ोन चलाता है तो वो इसको फीड कर सकता है और उसको हेल्प प्रोवाइड करा सकता है। एक तो वो डायरेक्टली अगर ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है और कोई आजू बाजू हेल्प करने वाला भी नहीं है और उसके मोबाइल में ये ऐप इंस्टॉल है तो वो डायरेक्टली हेल्पलाइन पे कॉल कर सकता है, जैसा कि मैंने अभी इस ऑप्शन में बताया था। और अगर उसके पास एंड्रॉयड फ़ोन है, वो चलाना जानता है और उसको वो चाहता है कि उसका डेटा इस ऐप के माध्यम से गवर्नमेंट के पास तत्काल पहुँचे, तो वो यहाँ पर फीडिंग कर सकता है। इसको देखते हैं सबसे पहले इसकी क्या प्रोसीजर वो यूज़ कर सकता है। जैसे डैशबोर्ड पे हम क्लिक करते हैं, ये डैशबोर्ड है, इसमें अलग-अलग मैप बनाए गए हैं। जैसे कि ये लास्ट प्रशासनिक अमला का ये मैप है, जितने भी पिंक पॉइंट दिख रहे हैं ये प्रशासनिक अधिकारी हैं या कर्मचारी हैं। जहाँ भी जितने लोग इस पे फीडिंग कर देंगे प्रशासनिक कर्मचारी या अधिकारी, वो उनके पॉइंट्स यहाँ पे जनरेट हो जाएंगे गूगल मैप पर और वो इस तरीके से दिखने लगेंगे। जैसे ये यहाँ पे Gajendra Rohit दिख रहे हैं और ये प्रेजेंट लोकेशन ये यहाँ पे शो कर रहा है मेरा फ़ोन। और ये मान लीजिए मैं एक आवेदक हूँ और यहाँ से गुजर रहा हूँ, मुझे कोई समस्या है, तो ये यहाँ पे प्रशासनिक अधिकारी या कर्मचारी में उमा राय जी हैं और राजस्व विभाग से हैं ये। इनको मैं चाहूँ तो कॉल भी कर सकता हूँ और अगर मैं मैं कॉल नहीं कर पा रहा हूँ तो इनसे मुझे हेल्प चाहिए तो इसको मैं फीडिंग में भी डाल सकता हूँ। तो एक तो यहाँ मुझे प्रशासनिक अधिकारी के बारे में पता चल गया कि मेरे पास में कौन से प्रशासनिक अधिकारी हैं आसपास, इनके अलावा और कौन से अधिकारी हैं जो मेरे पास में हैं। दूसरी चीज़ इसमें देखते हैं, सेवा प्रदायकर्ता। ये सेवा प्रदायकर्ता का मैप है। यहाँ पे ये मेरी जीपीएस लोकेशन मेरी यहाँ पर है और ये जितने भी ऑरेंज कलर के पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये आपको जो ऑरेंज कलर के जो भी पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये सेवा प्रदायकर्ता के पॉइंट्स हैं। ये सेवा प्रदायकर्ता के पॉइंट्स से आप देख सकते हैं ये मकान और प्लस का निशान आ रहा है, मेडिकल शॉप है और जो अभी हमने फीड की थी राम स्वरूप वाले, ये किराना स्टोर है, बड्डा किराना स्टोर। आप उसको टच करेंगे उनकी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी डायरेक्टली। ये इस तरीके से ये अलग अलग सेवा प्रदायकर्ता जो हैं उनकी फीडिंग जिनकी की की जा चुकी है वो यहाँ पर मैप पे दिख रही है। जैसे यहाँ पर ये हेल्थ मेडिकल चेकअप टीम दिख रही है, फ्रूट विक्रेता जो हैं, फल विक्रेता वो यहाँ पे दिख रहे हैं, ये किराना स्टोर दिख रही है, ये सब्जी विक्रेता दिख रहे हैं। जैसे ये फल विक्रेता यहाँ टच करके आप इनके बारे में जानकारी ले सकते हैं। अमित यादव फल विक्रेता हैं, इनको आप कॉल कर सकते हैं, इनकी लोकेशन आपको दिख रही है। जैसे ये आपसे कितनी दूरी पर है यहाँ पे, ये भी आप डायरेक्टली टच करके गूगल मैप के माध्यम से इसको देख सकते हैं। तो ये जो सेकेंडरी डेटा है सप्लायर्स का वो यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो जैसे एक आम नागरिक जहाँ कहीं भी उसका लोकेशन दिख रहा है और वो जो भी टाइप की सुविधा अपने लिए चाहता है वो यहाँ से अपने आसपास के सेकेंडरी सप्लायर्स को देख सकता है, प्रशासनिक अधिकारियों को देख सकता है और दूसरे लोग जो हैं दूसरी समस्याओं जिनके पास हैं वो भी ये डेटा यहाँ पे देख सकता है, क्योंकि यहीं पे एक नागरिक सेवा का नक्शा है और कौन-कौन से लोग हैं जो जिनको अलग-अलग प्रकार की समस्याएँ हैं। तो जैसा कि हमने देखा कि जैसे मेरे आसपास मैंने अभी डिटेल देख ली कि मेरे पास कौन से प्रशासनिक अधिकारी हैं और कौन से सप्लायर्स हैं। अब यहाँ पर नागरिक सेवा के ऑप्शन पे जाकर मैं अपनी फीडिंग कर दूंगा। जो भी आदमी मुझे दिख रहा है कि मैं देख रहा हूँ कि 10-12 लोग कहीं पैदल जा रहे हैं, वो समस्या में हैं, तो उनसे दूर से बातचीत करके उनका किसी का एक का नाम पूछ के उनकी समस्या का विवरण हम यहाँ पे फीड कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं ये मोहन है, पिता राजेश, निवासी मान लेते हैं ये दमोह के हैं। इनका आधार कार्ड बार कोड के माध्यम से स्कैन कर देंगे। लोकेशन इनकी जो है क्लिक करेंगे तो लोकेशन आ जाएगी इनकी ऑटोमेटिकली, जहाँ पर ये मोबाइल ऑपरेट हो रहा है वहाँ की लोकेशन आ जाएगी इस तरीके से। और यहाँ पे अलग सहायता के प्रकार बनाए गए हैं, जैसे को, कोरोना मेडिकल इमरजेंसी, तेज़ बुखार है, सूखी खांसी है, सांस लेने में तकलीफ़ किसी को हो रही है तो ये कोरोना मेडिकल इमरजेंसी कैटेगरी कहलाएगी। मेडिकल जांच, कोई बाहर से लौटा है, बीमार मरीज है तो उसको उस मेडिकल जांच की आवश्यकता है। कोई बाहर फंसा पैदल यात्री है तो उसको खाने की ज़रूरत है, यात्रा के लिए वाहन की ज़रूरत है, या कोई अपने घर पे है लेकिन उसको होम डिलीवरी चाहिए दवाओं की या किराना स्टोर की या सब्जियों की या फल विक्रेता से फल उसको ख़रीदना है, और एलपीजी गैस के होम डिलीवरी कोई चाहता है तो यहाँ से उस तरीके का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकता है। जैसे यहाँ पे हम ये यूज़ कर लेते हैं, मेडिकल जांच कोई करवाना चाहता है, इसका साइन आप देख पा रहे हैं। और को इनसे अलग कोई किसी प्रकार की समस्या है तो वो भी यहाँ पे कोरोना से संबंधित कोई अन्य समस्या है तो वो यहाँ पर अलग से फीड कर सकते हैं सहायता के विवरण में। और यहाँ पे वो जो भी आवेदक है उसकी फ़ोटो जो है यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। ये मान लेते हैं हमने एक फ़ोटो अपलोड अपलोड कर दी है यहाँ पे, ये फ़ोटो अपलोड हो गई है। मोबाइल नंबर उसका लिख देंगे, जो भी उनके साथ में किसी का भी फ़ोन फ़ोन नंबर लिख देंगे। जैसे अभी मैं अपना नंबर डाल देता हूँ। अब यहाँ पे है सेवा प्रदायकर्ता का नाम, जिससे वो सहायता चाहता है। तो उस जैसे कि पहले ही मैप में हमने देख लिया था कि हमारे आसपास कौन है सेवा प्रदायकर्ता, तो उसको जैसे मेडिकल हेल्प चाहिए है तो पथरिया स्वास्थ्य दल जो उसके आसपास की लोकेशन में दिख रहा था स्वास्थ्य दल, और शासकीय अधिकारी या कर्मचारी जो आसपास हैं उनको सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे Gajendra Rohit पास में है, उनको सिलेक्ट कर लेंगे। और ये समय पूछा जा रहा है तो यहाँ ओके कर देंगे, तो अभी का समय ले लेगा ये। सूचना भेजे के ऑप्शन पर क्लिक करके सेव कर देंगे। ये जानकारी सेव हो गई है।
ये देखिए दोस्तों, अब डैशबोर्ड पे जो ये हम क्लिक करेंगे डैशबोर्ड पर, यहाँ दोस्तों ये कार्य का ग्राफ दिख रहा है। इसमें ये कितने लोग हैं जिनको, जिसने अपनी समस्याओं की सूचना हमारे लिए भेजी है। जैसे यहाँ पे सूचना दिख रही है, छः लोगों की सूचना हमारे पास प्राप्त हुई है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये अलग अलग कैटेगरी कैटेगरी खोल के देगा। इमरजेंसी वाले लोग, मेडिकल जांच वाले लोग, जैसे ये मेडिकल जांच के लिए एक रिक्वेस्ट आई है, ये दमोह के हैं कोई, और मोहन जो अभी हमने फीडिंग की थी, इनकी लोकेशन हम यहाँ देख लेते हैं कहाँ पर हैं प्रेजेंट में। ये इनकी लोकेशन जो है यहाँ से हमें दिख जाएगी, इनकी जानकारी दिख जाएगी और साथ में इनकी लोकेशन भी हमें यहाँ से दिख जाएगी। हम चाहें तो इनको डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं और कॉल करके इनकी, इनसे बात कर सकते हैं कि क्या समस्या है और उसी हिसाब से इनको हेल्प पहुँचा सकते हैं। नागरिक से संपर्क करें का ये ऑप्शन यहाँ पे बनाया गया है। और इनने किसको स्वास्थ्य स्वास्थ्य सेवा दल के लिए, पथरिया स्वास्थ्य दल के लिए इनने सूचना भेजी है और अधिकारी कर्मचारी जो हैं Gajendra Rohit जी हैं। तो चाहें तो यहाँ पे सीधा कर्मचारी या अधिकारी से भी सीधी बात की जा सकती है। अब इसकी खास बात यह है दोस्तों कि जैसे तीनों प्रकार के डेटा आपस में जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। देखिए जैसे ये रिक्वेस्ट जनरेट हुई तो जैसे ही रिक्वेस्ट जनरेट की गई वैसे ही ये मैप पे दिखने लगेगा। इसकी सूची में भी इसका नाम आ जाएगा। ये मेडिकल जांच में मोहन का नाम यहाँ पर आने लगा है। नागरिक सेवा की नक्शा में इनकी लोकेशन आने लगेगी। ये जितने भी रेड कलर से दिख रहे हैं वो नागरिक सेवक हैं। इस नागरिक सेवा के लिए जिन रिक्वेस्ट की है और जो ग्रीन है वो जिनको सेवा प्रदाय की जा चुकी है। और ये जो ब्लू कलर से दिख रहे हैं ये वो लोग हैं जिनको सेवा दी जानी शेष है और प्रक्रिया के अधीन है।
और यहाँ पे सेवा प्रदायकर्ता की सेवा की लोकेशन में दोनों चीज़ें साथ में पैरेलली दिखती हैं कि कौन कौन से लोग हैं जिनको सेवा चाहिए और उनके आसपास कौन से सेवा प्रदायकर्ता मौजूद हैं। ये इस मैप पे दिखता है। अब इसका मैनेजमेंट का प्लस पॉइंट एक ये भी है कि जो जो भी इसमें गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, जैसे यहाँ पे सूची देखते हैं, जैसे ये गजेंद्र हैं और जब ये अपनी डेस्क खोलेंगे, अपनी विंडो खोलेंगे गजेंद्र, तो इनकी पूरी जानकारी साथ में कौन-कौन से नागरिक ने इनके लिए हेल्प के लिए रिक्वेस्ट भेजी है, उनके डेस्क पर ये पूरी लोकेशन उनकी यहाँ पे शो करेगा कि इन लोगों ने हेल्प के लिए इनको रिक्वेस्ट भेजी है और इतने लोगों की ये हेल्प कर चुके हैं। इसी प्रकार से जो सेवा प्रदायकर्ता की सूची है, एक सेवा प्रदायकर्ता को किस किस व्यक्ति ने रिक्वेस्ट भेजी है वो भी उनकी लिस्ट में उनको दिखाई देगा। जैसे ये सेवा प्रदायकर्ता की सूची है, ये स्वास्थ्य दल है, जैसे स्वास्थ्य दल आप खोलेंगे, पथरिया स्वास्थ्य दल है, और इनके नीचे जो मैप है नागरिक सेवा की, इनको रिक्वेस्ट जितनी आई है वो इनके मैप पे यहाँ पे इनको दिखाई देंगी कि कौन-कौन सी रिक्वेस्ट इनके लिए भेजी गई हैं, इस तरीके से। तो दोस्तों, इस पूरे एप्लीकेशन की यही खास बात है कि तीनों प्रकार के डेटा, प्रशासनिक अधिकारी, कर्मचारी, नागरिक या आमजन और सप्लायर्स, तीनों आपस में इंटरलिंक है, मैप पर है, एक साथ ये देखा जा सकता है कि कौन कहाँ पर है, किसको क्या हेल्प की ज़रूरत चाहिए, सप्लायर्स ने उसको हेल्प दी है कि नहीं दी है, सुपरवाइज़र ने अपने काम को सुपरवाइज़ करके एक नागरिक को हेल्प सप्लायर के द्वारा हेल्प प्रोवाइड कराया है कि नहीं कराया है। तो इस प्रकार से बहुत ही स्ट्रॉन्ग MANAGEMENT SYSTEM है। अगर इसको गवर्नमेंट यूज़ करती है तो बहुत ही आसानी से लोगों को होम डिलीवरी भी दी जा सकती है और साथ में जो लोग बाहर फंसे हुए हैं या किसी प्रकार की मदद उनको चाहिए तो उनको ये भी आसानी से प्रोवाइड कराया जा सकता है। बस इसकी एक ही लिमिटेशन ये है कि इसके लिए एंड्रॉयड फ़ोन पर ये एप्लीकेशन को होना अनिवार्य है। तो चाहे आवेदक खुद इसको रिक्वेस्ट को जनरेट करे या किसी और के माध्यम से आसपास से इसको रिक्वेस्ट को जनरेट कराए। तो ये एप्लीकेशन बहुत ही स्ट्रॉन्ग MANAGEMENT SYSTEM मेरे हिसाब से इसका है और ये अगर गवर्नमेंट यूज़ करती है तो ये बहुत ही हेल्पफुल होगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये एप्लीकेशन पसंद आया होगा और मैं चाहूँगा कि गवर्नमेंट के अधिकारियों को मैं इसको फॉरवर्ड करूँगा इसकी लिंक, और चाहूँगा कि अगर आपको ये पसंद आया है, आपको लगता है इस प्रकार का कोई एप्लीकेशन की फैसिलिटी होनी चाहिए, तो आप इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much.